Hello and welcome to our channel Solo Tales और आज की हमारी मूवी का नाम है एन एथिक लेसन्स जो कि साल 2013 में रिलीज़ हुई थी। तो चलिए शुरू करते हैं मूवी की बेसिक प्लॉट लाइन। तो मूवी की स्टार्टिंग में हम एना को देखती हैं। एना को एक आदमी कॉल करके कहता है, तुम काफ़ी लेट हो चुकी हो। एना कहती है, मैं बस रास्ते में ही हूँ। ऐसा कहकर एना कॉल रख देती है। फिर एना एक स्टूडियो पहुंचती है। असल में एना का बॉस कैंग ही एना को रास्ते में बार बार कॉल कर रहा था। यहाँ कैंग एना को लेट आने पर बहुत डांटता है। फिर इसके बाद एना शूटिंग के लिए तैयार होती है। असल में यहाँ वेडिंग फोटो शूट होने वाली थी। इधर कैंग एना को सारे इंस्ट्रक्शन देता है कि उसे शूटिंग के लिए किस तरह के पोज बनानी है। आगे स्टूडियो में बस फोटोग्राफर और एना अकेले होती हैं। इधर फोटोग्राफर एना से डील करता है कि वो कुछ एक्स्ट्रा पैसों के बदले उसे उसकी कुछ प्राइवेट फोटोज खींचने दे। इन फोटोज को वो कभी पब्लिक नहीं करेगा। तब एना इस पर मान जाती है क्योंकि एना को पैसों की काफ़ी ज़रूरत थी। फिर वो फोटोग्राफर एना की लगातार दो घंटे तक तस्वीरें लेता है, जिसके बाद एना फ्री होती है। एना इसी फ्री वक्त में प्रोफेसर को कॉल करती है, लेकिन प्रोफेसर कहता है, अभी मैं एक फैमिली इवेंट में बिजी हूँ। ऐसा बोलकर प्रोफेसर कॉल काट देता है। फिर थोड़ी देर बाद ही प्रोफेसर फिर कॉल करके कहता है, मैंने तुमसे कहा था ना कि मुझ पर निर्भर मत रहो। एना कहती है, I am sorry, मुझे बस इस बार कुछ पैसों की दिक्कत आ गई है। प्रोफेसर कहता है, ठीक है, मैं तुम्हें रेस्टोरेंट में मिलता हूँ। आगे एना प्रोफेसर के साथ एक रेस्टोरेंट में होती है। यहाँ खाना खाते वक्त धीरे धीरे प्रोफेसर का भी मूड बन जाता है, जिसके बाद प्रोफेसर एना के साथ उसके घर जाती हैं और फिर ये दोनों यहाँ इंटीमेट होने लगती हैं। फिर कहानी हान नाम के एक पुलिस ऑफिसर पर शिफ्ट होती है। हान चुपके से अपने एक सीक्रेट रूम में जाता है। यहाँ हान ने अपना पूरा एक कंप्यूटर सेटअप तैयार किया हुआ था, जिसके थ्रू वो एना पर चौबीसों घंटे नजर रखता था। इधर एना अपने घर में जो कुछ भी कहती थी या फिर जिस किसी से भी बातें करती थी, वो सब हान को उसके कंप्यूटर में सुनाई देती थी। साथ ही हान एना के घर में क्या चल रहा था ये सब भी आसानी से देख सकता था, क्योंकि हान ने एना के रूम में छिपे हुए कैमरा और ट्रांसमीटर फिट कर रखे थे। तभी अचानक से एना को उसके एक्स बॉयफ्रेंड का कॉल आता है, लेकिन एना नाराजगी के कारण एक्स बॉयफ्रेंड का कॉल काट देती है। ये सब देखकर हान खुश होता है क्योंकि उसके बॉयफ्रेंड और एना का झगड़ा काफी समय से चल रहा था, जिसे देखकर हान को मजे आ रहे थे। अब मॉनिटर में एना अपने काम से निकल जाती है, लेकिन एना के जाने के ठीक बाद हान को दरवाजा फिर से खुलने की ऑडियोग्राफ दिखाई देती है। हान को लगता है शायद एना अपना पर्स भूल गई होगी और उसे ही लेने वापस आई होगी, लेकिन स्क्रीन में एना की जगह कोई अनजान आदमी था। वो आदमी कह रहा होता है, एना सब कुछ ठीक हो जाएगा, बस मुझ पर भरोसा रखो। ये सब देखकर हान को कुछ समझ नहीं आता क्योंकि पूरे स्क्रीन में वो आदमी अकेला था और एना उसके दूर दूर तक नहीं थी। तभी वो आदमी कमरे की लाइट ऑफ कर देता है, जिससे स्क्रीन में कुछ दिखाई नहीं देता। ये सब देखकर हान एना के अपार्टमेंट के पास जाकर खिड़की से झांकने की कोशिश करता है। हान को ऐसा लग रहा था कि वो आदमी अभी भी उसी कमरे के अंदर ही मौजूद है। तभी इतने में ही हान को एना के आने की आवाज़ आती है।
एना इधर प्रोफेसर को अपने साथ लेकर आई थी। जब हान अपने मॉनिटर में देखता है तो उसे एना और प्रोफेसर की इंटीमेट होने की आवाज़ आती है। दोस्तों एक्चुअली ये वही दिन है जिस दिन एना और प्रोफेसर इंटीमेट हुए थे, यानी एना की ही सेम स्टोरी हम हान के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। अब इंटीमेट होने के बाद प्रोफेसर कहता है, मुझे जाना होगा, मेरी फैमिली और वाइफ मेरा इंतजार कर रहे होंगे। पर एना प्रोफेसर को ना जाने कहती है क्योंकि उसे घर में अकेला डर लग रहा था। लेकिन प्रोफेसर एना की बात ना मानते हुए घर से चला जाता है। तभी अचानक से हान को किसी की जोर से आवाज आती है। असल में ये आवाज उसी अनजान आदमी की थी। ये तब से एना के रूम में ही छिपा हुआ था। इनकी बातों से पता चलता है कि एना इसकी एक्स गर्लफ्रेंड हुआ करती थी, लेकिन इससे ब्रेकअप करने के बाद एना ने कई सारे बॉयफ्रेंड्स बनाने शुरू कर दिए जो इस आदमी को बर्दाश्त नहीं होता और इस चक्कर में ये आदमी एना का गला दबाकर उसे मारने लगता है। वहीं ये सब लाइव होता हुआ देखकर हान को कुछ समझ नहीं आता कि वो क्या करे, वो कैसे एना को मरने से बचाए। और तभी इतने में ही एना की सांसें रुक जाती हैं, मतलब कि वो अब मर चुकी है। फिर Murder अंजाम देने के बाद जैसे ही एना का एक्स बॉयफ्रेंड कमरे से बाहर निकलता है, वैसे ही हान चुपके से उसकी वीडियो रिकॉर्ड कर लेता है और फिर पुलिस को कॉल लगाता है। लेकिन अगर पुलिस हान से पूछेगी कि उसे कातिल के बारे में कैसे पता लगा, तो इस चक्कर में वो फंस जाएगा, इसलिए हान कोई एक्शन नहीं लेता। अगले दिन हम ट्रैफिक पुलिस एजेंसी देखते हैं। हान यहाँ एज एन ऑफिसर काम करता था और अभी तक हान ने किसी से भी Murder का जिक्र नहीं किया था। उसी दिन जब हान अपने अपार्टमेंट में जाता है तो वहाँ बहुत भीड़ लगी होती है और पुलिस वाले आए होती हैं। यहाँ एक डिटेक्टिव हान को अपने साथ लाकर बताता है, तुम्हारी साइड के ही अपार्टमेंट में रहने वाली एना नाम की एक लेडी का Murder हो गया है। तो इसे सुन हान यहाँ ऐसा दिखाता है कि इससे पहले उसे एना के बारे में कुछ भी नहीं पता था। फिर रात को जब हान अपने अपार्टमेंट में लौटता है तभी अपार्टमेंट का एक आदमी बताता है, पुलिस वालों ने तुम्हारी नेबर एना का कातिल ढूंढ लिया है। असल में एना के बिस्तर में किसी का सीमन लगा हुआ था। आगे हम देखते हैं कि वो सीमन प्रोफेसर का था और प्रोफेसर को पुलिस वाले जबरदस्ती कातिल साबित करने में लगे हुए थे। इधर सामने वाला ऑफिसर बताता है, आज सुबह एना की सिस्टर एना को लंच देने गई थी कि तभी उसे वहां एना की लाश मिली। एना को गला दबाकर मारा गया था 10 से 11 बजे के बीच। कोइंसिडेंटली सीसीटीवी फुटेज में तुम्हें एना के घर से 10-15 में निकलता हुआ देखा जा सकता है और सबसे बड़ा सबूत बेड में मिला सीमन है जो कि तुम्हारे डीएनए से 100% मैच हो गया है। साथ ही आज सुबह भी तुम एना के घर गए थे। प्रोफेसर कहता है, एक्चुअली एना कल रात से फोन पिक नहीं कर रही थी, इसलिए मैं एना के घर चेक करने गया था, पर वहां पर एना की मौत पहले ही हो चुकी थी। ऑफिसर कहता है, फिर तुमने डेड बॉडी के बारे में पुलिस को उसी वक्त इन्फॉर्म क्यों नहीं किया? प्रोफेसर कहता है, क्योंकि मैं घबरा गया था, लेकिन मैंने Murder नहीं किया है। मेरा एना को मारने के पीछे क्या मोटिव रहा होगा? ऑफिसर कहता है, वो मोटिव हम ढूंढ लेंगे। ऐसा बोलकर ऑफिसर वहां से चला जाता है। फिर सीन वापस से हान पर शिफ्ट होता है। हान वीडियो की ब्राइटनेस बढ़ाकर देखता है तो इधर एना को मारने के लिए उसका एक्स बॉयफ्रेंड जॉन तब से बालकनी में छिपा हुआ था।
अब हान एना के घर की लाइव फुटेज देखता है तो इसमें जॉन किसी हान नाम के आदमी से बात कर रहा था। हान जॉन से पूछता है, तो तुमने एना को मार डाला? जॉन कहता है, हाँ मैं उससे प्यार करता था, लेकिन उसे मेरे प्यार की बिल्कुल वैल्यू नहीं थी। ऐसा बोलने के कुछ समय बाद ही हान को किसी चीज के गिरने की धम से आवाज आती है और फिर हान के होश उड़ जाते हैं। अब इसी के साथ कहानी का पर्सपेक्टिव फिर से चेंज होता है और इस बार हम एना के एक्स बॉयफ्रेंड यानी जॉन के पर्सपेक्टिव से कहानी देखेंगे। जॉन अपनी गर्लफ्रेंड को मारने के बाद काफी शराब पीता है और डिसाइड करता है कि वो इस बारे में अपने दोस्त हान से कन्फेस करके सब भूल जाएगा। आगे जॉन एना के घर यानी क्राइम एरिया में पहुंचता है और क्राइम सीन का टेप हटाकर एना के घर के अंदर घुसता है। यहाँ हम देखते हैं कि हान और कोई नहीं बल्कि खुद जॉन था जो अपनी आवाज़ बदलकर बातें कर रहा था। असल में जॉन को खुद से ही पर्सनैलिटी बदलकर बात करने की आदत थी। जॉन का कन्फेशन सुनने के बाद हान वाली पर्सनैलिटी जवाब देती है कि तुम्हें अपने पापों का भुगतान करने के लिए मरना होगा। तो इसके बाद जॉन खुद को रस्सी से फंसाकर खुदकुशी करने की कोशिश करता है, लेकिन इतने में ही पंखा टूट जाता है जिससे जॉन नीचे गिरता है और तभी जॉन की नज़र पंखे से जुड़ी हुई किसी वायर पर जाती है। जॉन गौर से देखता है तो ये कोई वायर नहीं बल्कि माइक्रोफोन था। आगे जॉन उस माइक्रोफोन को एक शॉप में दिखाता है। तब शॉप का मालिक बताता है कि इस तरह के माइक्रोफोन्स छोटे रेंज के लिए बने होती हैं, यानी जिसे भी इस माइक्रोफोन की आवाज़ सुनाई देती होगी वो पंद्रह मीटर के दायरे में ही कहीं होगा। तो इसे सुन जॉन को एक आदमी पर शक होता है। आगे जॉन अपनी जान पहचान के किसी आदमी को लाकर उसे हान के घर का दरवाजा खुलवाता है। दरअसल जॉन को हान पर ही शक हुआ था। आगे ये दोनों हान की गैर हाजिरी में उसके घर के अंदर एंटर करती हैं। हान के सामानों को चेक करने पर जॉन को कई सारी डीवीडीज का सेट मिलता है जिनमें उन्हीं की आवाज़ें रिकॉर्डेड थी। यहाँ कुछ फाइल्स देखकर जॉन समझ जाता है कि हान को उसके बारे में सब कुछ पता है। जॉन कहता है, मैं इस आदमी को रास्ते से कैसे हटाऊं, ये तो मेरी कभी भी पोल खोल देगा। जॉन का साथी कहता है, तुम उसका Murder भी नहीं कर सकते क्योंकि पुलिस से जुड़े हुए मर्डर्स का पुलिस आसानी से पता लगा लेती है। तो इसे सुन जॉन हान का Murder करने वाला आइडिया भी ड्रॉप कर देता है। आगे जॉन एक फोन बूथ से हान को कॉल लगाता है। कॉल में हान जॉन की आवाज़ पहचान गया था। हान जॉन से पूछता है, तो मेरे घर से गायब हुई डीवीडीज के पीछे तुम जिम्मेदार हो? जॉन कहता है, तुम एक पुलिस ऑफिसर हो कि लोगों की प्राइवेसी में कैसे दखलंदाजी कर सकते हो? तुमने एना की बातें रिकॉर्ड की थी, तुमसे बड़ा धोखेबाज कोई नहीं हो सकता। हान कहता है, कम से कम मैंने किसी का Murder तो नहीं किया। इस बात को लेकर इन दोनों के बीच काफी बहस होती है और फिर अंत में हान कॉल काट देता है। फिर जॉन जैसे ही फोन बूथ से थोड़ा आगे आता है वैसे ही उसे हान दोबारा से कॉल करता है और इसी के साथ मूवी फिर से शिफ्ट होती है हान के पर्सपेक्टिव से। यहाँ पर हान घर आते ही सब कुछ बिखरा हुआ देखता है और शौक रह जाता है कि आखिर ये सब किसने किया। आगे हान ऊपर चढ़कर एक बॉक्स निकालता है। हान को इस बॉक्स को उसी जगह महफूज देखकर खुशी होती है। फिर हान कमरे में बिखरे सामानों को ठीक करने में बिजी हो जाता है कि इतने में ही हान को एक कॉल आती है। ये कॉल जॉन ने किया था।
जॉन कॉल में बताता है, तुमने एना पर कैमरे के जरिए नजर रखी थी, तो इसे सुन हान फिर से शॉक हो जाता है। इस फोन कॉल में जॉन ने हान से वही बातें की थी जो हम पहले भी सुन चुके हैं। इस कॉल को अंत में हान काट देता है और अपने बॉक्स की तरफ बढ़ता है। दरअसल इस बॉक्स में हान ने एक गन रखी हुई थी। इस गन को उठाने के बाद हान दोबारा से जॉन को कॉल लगाता है और कहता है, मुझे मेरे डीवीडीज वापस चाहिए, जल्दी मेरे घर आओ वरना मैं पुलिस को तुम्हारी सारी सच्चाई बता दूंगा। जॉन कहता है, वैसे भी मैं सुसाइड करने वाला था, पुलिस के यहाँ आने से पहले ही मैं खुद को मार डालूंगा, लेकिन मरते मरते तुम्हारा भांडा जरूर फोड़ दूंगा। ऐसा कहकर जॉन हान को फिर से काफी भला बुरा कहता है, जिसे सुनकर हान दोबारा से कॉल काट देता है। यानी हान का जॉन को यहाँ लाने का प्लान फेल हो गया। अब जॉन अपने घर से पेचकस, प्लास और चाकू लेकर एना के घर जाने लगता है ताकि एना के कमरे से माइक्रोचिप हटा सके, क्योंकि अगर वो चिप पुलिस को मिल गई तो प्रॉब्लम हो जाएगी। अब हान चुपचाप एना के घर से माइक्रोफोन कनेक्शन हटा ही रहा होता है कि इतने में ही वहां पर कोई और आ जाता है। असल में ये आदमी एना का बॉस कैंग था। फिर हम सेम स्टोरी कैंग के पर्सपेक्टिव से देखते हैं। कैंग पार्क के साथ एक बड़े से होटल से बाहर निकलता है। कैंग का बिजनेस प्रोस्टिट्यूट से जुड़ा हुआ था और पार्क भी कैंग के लिए काम करता था। कैंग को छोड़ते वक्त पार्क कैंग की गाड़ी में एक प्रोस्टिट्यूट को भी बिठा देता है, जिसके बाद वो गाड़ी वहां से चली जाती है। असल में एना कैंग की ही प्रोस्टिट्यूट में से एक थी और एना ने कैंग से पाँच लाख येन का उधार लिया था, लेकिन उस उधार को चुकाने से पहले ही एना का Murder हो गया। इसलिए कैंग एना के घर जा रहा है ताकि वहां से कोई कीमती चीज चुरा सके। अब सीन फिर से वहीं आता है जब कैंग और हान एना के कमरे में थे। हान के हाथ में चाकू देखकर कैंग घबरा कर कहता है, असल में मैं एना का गार्डियन हूँ, इस घर का किराया भी एना नहीं बल्कि मैं भरता था। अच्छा तुम भूखे होंगे, मैं तुम्हारे खाने के लिए कुछ लाता हूँ। ऐसा बोलकर कैंग हान को स्टूल से नीचे गिरा देता है और उसके मुंह में लात ही लात मारता है, जिससे कि हान की हालत बुरी हो जाती है। आगे हान कैंग को सारी बातें बता देता है कि असल में उसने एना पर कैमरे से नजर रखी थी और उसे एना के कातिल के बारे में भी पता है। ये सब जानने के बाद कैंग हान को उसके अपार्टमेंट में ले चलता है। इधर हान कैंग को Murder वाले दिन की फुटेज दिखाता है जिसमें प्रोफेसर और एना इंटीमेट हो रहे थे, लेकिन कैमरे में एना का बेडरूम कैप्चर नहीं हो रहा था। इसे देखकर कैंग हान को मारते हुए कहता है, तुम बेवकूफ हो, तुम्हें कैमरा बेडरूम के पास फिट करना चाहिए था, उन वीडियोस को बेचकर तुम पैसे कमा लेते। आगे कैंग जॉन के कमरे से निकलने की वीडियो भी देखता है। अब तक कैंग और हान थोड़े फ्रैंकी हो चुके थे, तभी वहां कैंग पार्क को बुलाता है। कैंग पार्क से यहाँ की सारी सीडीज और हार्ड ड्राइव उनकी गाड़ी में रखने कहता है और वहां से जाने लगता है। तब पार्क कहता है, आप इन सीडीज का क्या करोगे? कैंग कहता है, हाई क्लास लोग Murder से जुड़े हुए ऐसे रेयर फुटेजेस के बदले काफी पैसे देती हैं, इसलिए इन्हें अपने साथ ले चलो। अब हान के घर से निकलने के बाद ये दोनों एना के कातिल जॉन की तलाश में निकल पड़ती हैं। फिर ये दोनों जॉन के मोबाइल का सिग्नल ट्रैक करके एक होटल में पहुंचते हैं। इधर पार्क कार्ड फंसाकर होटल का दरवाजा खोल देता है, लेकिन अंदर जॉन नहीं बल्कि सनाको नाम की एक लेडी थी।
फिर मूवी जॉन के पर्सपेक्टिव पर वापस आती है। ये वक्त तब का था जब हान ने जॉन का कॉल काट दिया था। जॉन के सामने इस वक्त सनाको बैठी होती है। जॉन सनाको से बार बार यही कह रहा होता है कि उसने अपनी गर्लफ्रेंड को मार डाला। आगे जॉन धीरे धीरे समझ जाता है कि उसकी जान खतरे में पड़ सकती है, इसलिए जॉन सनाको को I am sorry का मैसेज टाइप करता है और अपना फोन सनाको के बैग में रख देता है। इसी कारण से कैंग को गलत लोकेशन पता लगा था। इसके बाद जॉन अपने उसी पार्टनर दोस्त के साथ हान के घर का दरवाज़ा खोलकर घर के अंदर जाता है। तभी कमरे की लाइट ऑन करने पर इन दोनों को हान बेहोश पड़ा हुआ दिखता है। इसे देख जॉन हान को होश में लाता है और उसकी इस हालत का कारण पूछता है। फिर हान बताता है, यहाँ कैंग आया था। कैंग कई लोगों को लोन दे चुका है। उन्हीं में से एक एना थी जिसे तुमने मार दिया। एना ने कैंग से काफी बड़ा लोन लिया हुआ था जिसे वो चुका नहीं पा रही थी, इसलिए कैंग ने एना को प्रोफेसर से इंट्रोड्यूस करवाया। असल में प्रोफेसर का एना के साथ कोई अफेयर नहीं था, बल्कि ये एना की मजबूरी थी कि उसे लोन चुकाने के लिए हर हफ्ते प्रोफेसर के साथ फिजिकल होना पड़ता था। इसे सुन जॉन को समझ आ जाता है कि असल में एना बस प्रोफेसर के जरिए अपना लोन चुका रही थी और इसी मिसअंडरस्टैंडिंग में उसने एना का Murder कर दिया। आगे जॉन फोन बूथ से सनाको को कॉल करता है और पूछता है, क्या मेरे फोन में किसी का कॉल आया था? तब सनाको घबराई हुई आवाज में कहती है, तुम कहाँ हो? तुमसे मिलने होटल में तुम्हारे कुछ पार्टनर्स आए हैं। तो इसके बाद जॉन चाकू लेकर होटल पहुंचता है। होटल में कैंग जॉन का ही वेट कर रहा था। जॉन के हमला करने से पहले ही कैंग उस पर स्मोक छिड़क देता है और हान की तरह ही जॉन पर भी अटैक करता है। आगे कैंग अपने मोबाइल से प्रोफेसर की वाइफ को मैसेज लिखकर कहता है, मैंने असली किलर को पकड़ लिया है। इस मैसेज के बाद कैंग गाड़ी लेकर अपने स्टूडियो की तरफ निकल जाता है। तभी स्टूडियो में कैंग को प्रोफेसर की वाइफ कॉल करके कहती है, क्या तुमने ही मुझे वो टेक्स्ट भेजा था? कैंग कहता है, हाँ, असल में आपका हस्बैंड किलर नहीं है बल्कि कोई और है। तो इस पर प्रोफेसर की वाइफ कुछ रिएक्ट नहीं करती। फिर मूवी दोबारा से एक नए पर्सपेक्टिव से दिखाई जाती है। ये पर्सपेक्टिव प्रोफेसर की वाइफ सैरा का होता है। सैरा इधर जेल में अपने हस्बैंड से मिलने आई होती है। सैरा के बात करने के अंदाज से ऐसा लगता है कि वो अपने हस्बैंड को लगभग पूरी तरह कातिल मान चुकी है। सैरा कहती है, जरूर एना तुम्हें ब्लैकमेल करती होगी कि अगर तुमने उसे पैसे नहीं दिए तो वो तुम्हारा सच मुझे बता देगी, इसलिए तुमने थक हार कर एना को मार डाला। तो प्रोफेसर इस बात पर बार बार मना करता है, लेकिन सैरा प्रोफेसर की एक नहीं सुनती। तब प्रोफेसर गुस्से में आकर कहता है, तुम मुझे जेल में डलवाना चाहती हो ताकि तुम छुपने की बजाय अपने बॉयफ्रेंड से खुले आम मिल सको, इससे तो अच्छा है कि मैं खुद ही मर जाता हूँ। ऐसा कहकर प्रोफेसर अपना सर पटकने लगता है, पर उतने में ही वहाँ गार्ड्स आकर ऐसा करने से उसे रोक लेती हैं। दोस्तों, इसी समय पर कैंग ने सैरा को मैसेज किया था कि एना का असली किलर उन्हें मिल गया है। आगे सैरा पुलिस स्टेशन से बाहर निकलकर कैंग से पूछती है कि वो कौन है और उसने उसे मैसेज क्यों किया। तब कैंग कहता है, प्रोफेसर जेल में है जिस कारण वो उन्हें मैसेज नहीं कर सकता। सैरा कहती है, ठीक है, मैं तुमसे मिलने आ रही हूँ। फिर सीन कट होता है और अब हम हान के पर्सपेक्टिव से वो वक्त देखती हैं जब कैंग हान से उसकी सारी डीवीडीज हथिया कर ले जा चुका था। इधर हान डिसाइड करता है कि वो अपनी डीवीडीज वापस लेकर आएगा, इसके लिए हान अपने गन वाला बॉक्स अपने साथ ले चलता है। आगे हान उस बॉक्स में से गन निकालकर कैंग के लोकेशन यानी स्टूडियो पहुंचता है, जहां पर कैंग ने जॉन को बंदी बना रखा था। इधर कैंग हान से कहता है, तुम एक ऑफिसर हो, तुम किसी को नहीं मार सकते, शायद तुम्हारी ये गन काम ही नहीं करती होगी। तो इसे सुन हान रैंडमली किसी जगह शूट करता है, जिसे देख इनके साथ आई प्रोस्टिट्यूट वहां से घबराकर भाग जाती है। इधर जो गोली हान ने ऐसे ही चलाई थी वो जॉन के कंधे में लग गई थी। कैंग डरते हुए कहता है, मैं समझ गया, ये गोली सच में काम करती है, पर प्लीज इससे हम पर फायर मत करना। हान कहता है, तुम लोग मुझे मेरी डीवीडीज जल्दी से वापस कर दो और मैं यहाँ से चला जाऊंगा। तभी इतने में ही पार्क अपने सॉक्स से चाकू निकालता है, जिससे घबराकर हान उस पर भी गलती से निशाना लगा देता है और पार्क की ऑन द स्पॉट मौत हो जाती है, जिसे देखकर हान खुद हैरान होता है क्योंकि वो किसी को मारना नहीं चाहता था और ये गोली उससे गलती से चली थी। कैंग कहता है, तुम घबराओ मत, मेरे और जॉन में से कोई भी पार्क की हत्या तुमने की है नहीं बताएगा, बस तुम हमें मारना मत। ऐसा बोलते हुए कैंग हान के करीब आने लगता है और तभी हान कैंग पर भी एक गोली चला देता है और अब कैंग जमीन में होता है। हान गन में एक और गोली डालकर पूछता है, मेरी डीवीडीज कहाँ है? कैंग कहता है, वो मेरी गाड़ी के अंदर है, लेकिन मेरे गाड़ी की चाबी मेरे लेफ्ट पॉकेट में है जिसे मैं हिला नहीं सकता। तो इसे सुन हान कैंग की पॉकेट चेक करता है और तभी कैंग अपने पास रखा चाकू निकालकर हान की बॉडी पर स्टैब कर देता है, जिससे हान भी घायल हो जाता है। अब कमरे में ये तीनों ही घायल हो चुके थे, वहीं इनमें से एक आदमी पूरी तरह मर गया था। तभी ऐसे वक्त पर उस कमरे में सैरा की एंट्री होती है। सैरा यहाँ ये सब देखकर हैरान रह जाती है। तब कैंग कहता है, आप प्रोफेसर की वाइफ हैं, आपको मैंने ही इधर बुलाया था, हमारे बीच में ये अधनंगा आदमी दिख रहा है, यही एना का असली कातिल है। तो सैरा जॉन यानी एना के किलर से सारी कहानी पूछती है कि इधर ये सब क्या चल रहा है। फिर ये तीनों अपने अपने हिस्से की कहानी सैरा को बताती हैं। इनकी बातें सुनकर सैरा कहती है, तो असल में यहाँ पूरी तरह किसी की भी गलती नहीं थी, हान बस एना पर नजर रखता था, लेकिन उसने उसे कभी नुकसान नहीं पहुंचाया। जॉन ने एना का Murder इसलिए किया क्योंकि वो दूसरों के साथ एना को फिजिकल होता नहीं देख सकता था। वहीं कैंग से एना ने उधार लिया था, इसलिए कैंग को एना के कातिल का पता लगाने की चुल मची हुई थी। मेरा कैंग से सवाल है कि तुमने मुझे कॉल क्यों किया? तब कैंग कहता है, वरना प्रोफेसर को जेल हो जाती। सारा कहती है, जेल तो उसे अभी भी होने वाली है, उसने जिस तरह के काम किए हैं उसके लिए जेल ही सही जगह है। कैंग कहता है, तुम्हारे बच्चों का क्या, क्या तुम उन्हें अकेले संभाल पाओगी? सारा कहती है, हमारे बच्चे ही नहीं है। ऐसा कहकर सारा हान से पूछती है, क्या उसे कैंग की जान बचानी चाहिए या फिर कैंग उसके पति का विटनेस बन सकता है, इसलिए उसे मार डालना है। हान कहता है, कैंग ने एना को पैसों से बेचने की कोशिश की थी, जिस वजह से एना का Murder हुआ, इसलिए मुझे नहीं लगता कि इसे छोड़ना चाहिए। फिर सैरा इस पर जॉन की राय पूछती है। जॉन कहता है, वैसे तो मैं मरने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ कि इस घटिया आदमी को भी उसके कर्मों की सजा मिले। कैंग कहता है, भूलो मत, एना का Murder करने वाले तुम थे।
जॉन कहता है, लेकिन उसे बर्बाद तुमने किया था। ऐसा कहकर ये तीनों आपस में ही लड़ने लगती हैं और सैरा वहां से उठकर जाने वाली होती है। वहीं इधर बहस करते हुए हान अचानक से चुप हो जाता है। जब सैरा हान के पास जाकर चेक करती है तो हान की सांसें रुक चुकी थी और हान काफी ब्लड बहने की वजह से मर चुका था। ये देखने के बाद सैरा वहां से निकलने लगती है। तभी कैंग कहता है, तुम भी एक मर्डरर हो, अगर तुमने एम्बुलेंस को नहीं बुलाया तो मैं आगे चलकर तुम्हारे सपनों में आकर तुम्हें डराऊंगा। इसे सुन सैरा कहती है, तुम्हारा कट काफी गहरा है, एम्बुलेंस के आने तक शायद तुम मर जाओगे। ऐसा कहकर सैरा कैंग के मुंह को हैंकी से ढककर उसे मार डालती है। अब इस कमरे में सिर्फ जॉन ही जिंदा बचा था। सैरा जॉन से कहती है, तुम्हारी हथकड़ी की चाबी कहाँ है? जॉन कहता है, कैंग के जेब में। तब सैरा कैंग के पास जाकर वापस आती है और जॉन की तरफ चाबी फेंक कर कहती है, तुमने कहा था तुम सुसाइड करने वाले हो, तो बेस्ट ऑफ लक। इतना कहकर सैरा उस जगह से बाहर चली जाती है। आगे मूवी की स्टार्टिंग वाला फोटोग्राफर अपने स्टूडियो के अंदर आता है और इतनी सारी लाशें देखकर उसे चक्कर आ जाती हैं। तभी वहाँ प्रोस्टिट्यूट भी पहुँचती है और सभी की डेड बॉडीज देखकर चिल्लाते हुए वहाँ से भाग जाती है। वहीं कैमरा उधर मूव होता है जहां जॉन को बांधा हुआ था। इधर खुली हुई हथकड़ी देखकर हम समझ पाते हैं कि जॉन यहां से फरार हो गया है। अब इसी के साथ मूवी तीन महीने आगे बढ़ती है और हम जॉन को जेल में देखती हैं। असल में जॉन ने पुलिस वालों को सारी सच्चाई बता दी थी कि प्रोफेसर नहीं बल्कि उसी ने एना का Murder किया था, जिसके बाद प्रोफेसर को छोड़ दिया गया। यहाँ प्रोफेसर का लॉयर कहता है, काफी समय पहले पुलिस स्टेशन से प्रोफेसर को एक फोन कॉल आया था। उस फोन कॉल में वो प्रोस्टिट्यूट जिसे मिस्टर कैंग अपने साथ ले गए थे, उसका कहना था कि वो क्राइम सीन के वक्त वहाँ स्टूडियो में मौजूद थी और उसने ड्रेसिंग रूम से छिपकर प्रोफेसर की वाइफ को वहाँ आते देखा था। लेकिन मुझे तुम्हारे स्टेटमेंट की जरूरत है इस बात को साबित करने के लिए। जॉन कहता है, प्रोफेसर की वाइफ ने मुझे एक नई जिंदगी देकर मेरी मदद की है, मैं उसके खिलाफ स्टेटमेंट नहीं दे सकता। आगे प्रोफेसर और उसका लॉयर गाड़ी से कहीं जा रही होती हैं। तभी प्रोफेसर उस लड़की को कॉल लगाता है जिसने क्राइम सीन के वक्त सब देखा था। इधर प्रोफेसर प्रोस्टिट्यूट को कॉल करके उससे प्यार भरी बातें करता है। दरअसल एना के बाद प्रोफेसर प्रोस्टिट्यूट की तरफ आकर्षित होने लगा था। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि उस प्रोस्टिट्यूट की लाइफ अब पहले से बेहतर हो चुकी थी। तभी प्रोस्टिट्यूट को प्रोफेसर की वाइफ सारा का कॉल आता है। सारा कहती है, तो उस रात तुमने मुझे क्राइम सीन से गुजरते देखा था, अब बताओ तुम्हें उसके बदले क्या चाहिए? प्रोस्टिट्यूट कहती है, सिर्फ पाँच लाख येन। और प्रोस्टिट्यूट के इतना कहते ही मूवी यहीं एंड हो जाती है। तो होप है कि दोस्तों आपको ये मूवी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे ही एक और मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।